दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ HyperOS से रिलेटेड काफ़ी सारे फीचर्स के बारे में। अब देखो इस वीडियो में मैं आपको कवर करूंगा, आप होम स्क्रीन में जो भी वॉलपेपर ऐड करोगे तो लॉक स्क्रीन में भी ऑटोमेटिक यहाँ पे चेंज हो जाएगा एंड डिफरेंट टाइप के वॉलपेपर एंड विजिट को आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। काफ़ी अमेजिंग एनिमे वॉलपेपर्स देखने को मिलेंगे एंड मिनिमल वॉलपेपर्स भी देखने को मिलेंगे। कंट्रोल पैनल एंड जो सिस्टम बार है वो सब कुछ आपको यहाँ पे चेंज देखने को मिलेगा। तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। देखो सबसे पहले बात करते हैं हम लॉक स्क्रीन से, क्योंकि लॉक स्क्रीन में काफ़ी सारे न्यू फीचर्स देखने को मिलते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो विजिट काफ़ी ज़्यादा सुपर्ब है। अब होम स्क्रीन में यहाँ पे आपको दो फीचर देखने को मिलते हैं। अगर आप ओनली लॉक स्क्रीन में वॉलपेपर चेंज करना चाहते हो तो वो वाला फीचर भी यहाँ पे ऐड करके दिया गया है। अगर आप home screen and lock screen दोनों में वॉलपेपर चेंज करना चाहते हो तो वो भी फीचर यहाँ पे अवेलेबल है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो लॉक स्क्रीन में कुछ इस टाइप की विजिट देखने को मिलती है एंड यहाँ पे भी न्यू आपको एक कैलेंडर ऐड करके दिया जाता है। अब देखो इस विजिट को भी आप चेंज कर पाओगे, कैसे चेंज करना है वीडियो में आगे बताऊंगा। एंड यहाँ पे देख सकते हो एक न्यू विजिट है, साथ ही आप आइकन्स देख सकते हो कंप्लीट आपको HyperOS के जैसे देखने को मिलेंगे। आपके स्मार्टफोन में अगर एम आई you I dialer है तो उसका लोगो यहाँ पे चेंज हो जाएगा एंड जो मैसेज you आई है वो भी आपके सामने कंप्लीट यहाँ पे चेंज हो जाएगा। साथ ही यहाँ पे आप देख सकते हो गैलरी एप्लीकेशन एंड जो कैमरा एप्लीकेशन है वो सभी आपको यहाँ पे चेंज देखने को मिलेंगे। तो काफ़ी अच्छा फीचर है, तो ट्राई कर लेना। अब देखो बात करते हैं कंट्रोल पैनल के बारे में। तो कंट्रोल सेंटर आपको कुछ ऐसा यहाँ पे देखने को मिलेगा। आपके स्मार्टफोन में ग्रे या फिर ब्लैक बैकग्राउंड शो करता है, वो भी यहाँ पे रिप्लेस हो जाएगा। कुछ इस टाइप के यहाँ पे टोगल्स आपको देखने को मिलेंगे। कंप्लीट न्यू टोगल्स है एंड देखने में भी काफ़ी अच्छे टोगल्स है। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो स्टेटस बार आपके सामने कुछ ऐसा देखने को मिलेगा। एंड यहाँ पे टॉप में आप देख सकते हो जो वाईफाई का लोगो है एंड जो नेटवर्क्स का लोगो है वो कंप्लीट यहाँ पे चेंज हो जाता है। उसके बाद अब यहाँ पे सिस्टम यूआई की बात करते हैं तो आपके सामने कुछ ऐसी देखने को मिलेगी। अब इस सिस्टम यूआई में काफ़ी सारे न्यू आइकन्स ऐड करके दिए जाते हैं। अब यहाँ पे आप देख सकते हो एम आई का अकाउंट है, उसमें भी एम आई का लोगो ऐड करके दिया जाता है। तो काफ़ी अच्छा फीचर है। आप देखो वॉल्यूम बार आपके सामने कुछ ऐसा यहाँ पे देखने को मिलेगा। साथ ही अगर आपके स्मार्टफोन में एम आई you I dialer है तो यहाँ पे ये भी चेंज हो जाएगा। काफ़ी अच्छा कीपैड यहाँ पे ऐड करके दिया जाता है। अब देखो इन सभी को अप्लाई करने के लिए आपको क्या करना है, पहले मैं आपको दिखा देता हूँ थीम कौन सी डाउनलोड करनी है। तो थीम स्टोर एप्लीकेशन ओपन करना, ओपन करने के बाद आपको ये वाली थीम डाउनलोड करना है। हाइपर you I V four के नाम से देखने को मिलती है, तो डाउनलोड कर लेना। यहाँ पे आप क्रिएटर का नेम देख सकते हो। अब देखो थीम को डाउनलोड करने के बाद अप्लाई कर देना। अप्लाई करने के बाद my account में जाना, लॉक स्टाइल के ऊपर क्लिक करना, उसके बाद कस्टमाइज का ऑप्शन देखने को मिलेगा तो यहाँ पे क्लिक करना। अब देखो यहाँ पे क्लिक करने के बाद मैंने आपको बताया था दो फीचर आपको बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे देखो थोड़ा नीचे आओगे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा लॉक स्क्रीन वॉलपेपर स्टाइल का। अब यहाँ पे देखो क्लिक करना। मैंने आपको बताया था दो फीचर आपको देखने को मिलता है। तो पहले आपको देखने को मिलता है थीम वॉलपेपर। अब देखो आप थीम वॉलपेपर के ऊपर इसको सेट कर दोगे जो आपको ऑफिशियल वॉलपेपर देखने को मिलता है थीम का यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलता है double click the right side. अब यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ तो वॉलपेपर आपके सामने यहाँ पे चेंज हो जाएगा। तो इस वाले फीचर को आप देख लेना। अगर आपको अपने अकॉर्डिंग कोई भी वॉलपेपर ऐड करना है तो यहाँ पे क्लिक करना, कस्टमाइज लॉक स्क्रीन वॉलपेपर का ऑप्शन भी देखने को मिलता है। आप देखो यहाँ पे क्लिक करोगे तो ओनली लॉक स्क्रीन में ही वॉलपेपर चेंज होगा, होम स्क्रीन में चेंज नहीं होगा। अब यहाँ पे देखो मैंने एक डिफरेंट वॉलपेपर ऐड कर रखा है, मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे कुछ इस टाइप से आपको देखने को मिलेगा। टॉम एंड जेरी वाला वॉलपेपर मैंने ऐड कर रखा है, ओनली लॉक स्क्रीन में चेंज हुआ है, होम स्क्रीन में यहाँ पे चेंज नहीं होगा, आप देख सकते हो। एंड कंप्लीट यहाँ पे कस्टमाइज हो जाता है। आप देखो home screen and lock screen दोनों में चेंज करना चाहते हो तो यहाँ पे क्लिक करना, यहाँ पे क्लिक करना लॉक स्क्रीन, तो यहाँ पे क्लिक करना लॉक स्क्रीन वॉलपेपर स्टाइल वाले ऑप्शन के ऊपर। यहाँ पे क्लिक करके ये वाला जो थर्ड ऑप्शन है इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आप देख सकते हो डेस्कटॉप वाला, इसके ऊपर क्लिक करोगे एंड होम स्क्रीन में आओगे एंड होम स्क्रीन में जो भी वॉलपेपर ऐड करोगे यहाँ पे लॉक स्क्रीन में भी ऐड हो जाएगा। मैं आपको दिखा देता हूँ। अभी होम स्क्रीन में ये वाला वॉलपेपर है, अब मैं इसको लॉक स्क्रीन में ओपन करता हूँ तो आप देख सकते हो कंप्लीट चेंज हो जाता है। तो ये वाला फीचर आप ट्राई कर लेना। अब देखो लॉक स्क्रीन अभी वर्टिकल है, अगर आप इसको हॉरिजॉन्टल करना चाहते हो तो यहाँ पे क्लिक करके इसको कुछ इस टाइप से यहाँ पे कर सकते हो। बॉटम में दो शॉर्टकट आपको देखने को मिलेंगे जो कि देखने में यार काफ़ी अच्छे हैं। विजिट आपके सामने कुछ इस टाइप से यहाँ पे देखने को मिलेगी। आप यहाँ पे देख सकते हो टाइम का कलर आप यहाँ पे चेंज कर सकते हो एंड यहाँ पे म्यूजिक प्लेयर को भी ऑन कर सकते हो। साथ ही आपको यहाँ पे कुछ और भी फीचर्स देखने को मिल जाता है जिनको आप ट्राई कर सकते हो। तो बस फिलहाल वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना। मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।